हलो दोस्तों असो किचन में आपका स्वागत है आज हम बनाने जा रहे हैं मस्रूम और मठर की सब्जी कुछ इस तरीके से बनाएंगे अद्रक लैसुन मर्चा गॉल वाले मर्चा यह वह कापी तीके होते हैं कि दो दो प्याज ली आपने मेडियम साइज के और कुछ गर्म मसाला है यह जाइफा जाइवित्री इलाइची लॉंग इलाइची बड़ी इलाइची और यह काली मिर्च डालचीनी कुछ यह सब मसालों को यह दोनों मसालों को अच्छी तरीके से मिक्सर में हम पीस लेंगे इसको फीच लेते हैं, कड़ाई हमने पहले से रख दिया था हमारा कड़ाई गरम हो चुकी है, इसमें डालेंगे सासो का तेल, तेल गरम हो जाने के बाद, इसमें जीरा डालेंगे, तरीके से, तरीके से, कड़ाई पत्ता, जो मेडियां साइज के हमने पियाज काड़ के रखे हुए, इसको डालेंगे, बारा मारा मुक्ती चलाते रेले, पियाज हमारा जलेना, भूरा हो जाने जीर पियाज के, ते इसमें टमाटर डालेंगे, इसमें टमाटर डालेंगे, जो पियाज हलका भूरा हो चुका है, पहले कट的話 की हैं तरह माозможно कुल दान लेटें नमक क्राइब है जरी के दर हुआय हो अगा ताहिकले जालनें के अधिकित दयले हैं जाने के नलीके ते यृपीजे सा हो मसाला वाले वह बहुंद analysis कर दा हुए जुपीजे चैК के कड़ में साद हैं एक चमब धनिया, हल्दी पाउडर आदा चमब, गरम मसाला एक चमब, और कस्मेरी मेज आदा चमब, इस अभी को अची तरीचे से निला लेंगे, मारा मसाला अची तरीके से जब पक जाएगा, उसके बाद ही डालेंगे, मसाला हमारा अची तरीके से पख गया है, और इसमे, डालेंगे कटेंबे मस्रों, मीडियम साइज, मता भी बक चला लेंगे, मताय भी डाल लेंगे साथे साथ राम से आप चला लीजिए इस तरीके से गये सलका तेज कर दीजिए इसको बीच बीच में आप चलाते होई यह इस तरीके से मसाला हमारा भग चुका है अब इसमें अलका हम पानी डाल देंगे आप अपने ज़र्बूत के हिसाथ से पानी डालिएगा यह पानी वही पानी है जो मसाले वाला पानी है इसको हम बेस्ट नहीं जाने लेंगे इसको जो मसरूम होता है, मसरूम को जब हम मसाले के अंदर डालते हैं, तो ही वो पानी छोड़ता है, तो इसलिए आप भ्यान दखिएगा, अपने हिसाब से डालिएगा पानी, आप सुखा भी बना सकते हैं, इसमें थोड़ा नमक और डालेंगे, क्योंकि इसमें हमने कम नमक डाला पंदा मिनट के लिए इसको ढख के छोड़ देंगे, सब्जी हमारी चब तयार हो चुकी है, यह देखी, बेहतरीन सब्जी बनके तयार है, एक बतन में सब्जी को निकाल देते हैं, गाड़ी-गाड़ी क्या लाजवाब सब्जी बनी है, हमारी मसरूम और मटर की सब्जी बनके खाने के लिए तयार है, इस तरीके से, आप चाहे रोटी के साथ खाईए, चाहे चावल के साथ खाईए, अगर यह वीडियो आपको पसंद आता है, तो हमारे चैनल को सब्क्राइब, लाइक, फिरप्या जरूर कीजिए, धन्यवाद